खबर मुरैना से है जहां क्रिस उपज मंडी में एक ब्यापारी को पीटने का मामला सामनी आया है ब्यापारी अपने घर खाना खाने जा रहा था इसी दोरान पुलिस लिखी एक गाड़ी पर दो युबक आये इन्होंने ब्यापारी पर हमला बोल दिया हमला से घबराये बुजर्ग ब्यापारी ने भागने की कोशिस भी की लेकिन गुंडो ने उसका पीछा की और सड़क पर पटक कर पीटा इसी दोरान बदमास उसकी जेब में रखे 5000 रुपय भी छुडा ले गए बाद में पेडित ब्यापारी कोटवाली था ने पहुचा रिपोर्ट लिखवाई बुजर्ग ब्यापारी राम वतार सर्मा उम्र अंठावन वर्स क्रिस उपजमंडी परिसर में गोदाम नंबर 14 के पास अनाज खरीदी का काम करता है वह अपने घर खाना खाने जा रहा था इसी दवरान उसके पास एक बुलेरो जीप आकर रुखी जीप पर पुलिस लिखा हुआ था जीप से दो यूवक उतरी और उन्होंने बुजर्ग को पकड़ लिया फिर बुजर्ग ब्यापारी के साथ मार पीट की जब तक वह समझ पाता कि क्या हो रहा है उन्होंने उसकी जेब में रखे 5,000 रुपे निकाल लिये अपनी जान बचाने के लिए ब्यापारी वहां से भागा तो बदमासों ने उसका पीछा भी किया और पकड़ लिया फिर उसे लाठी डंडों से पीटा पीटने के बाद बदमास वहां से भाग गए पिडिद ब्यापारी कोतवाली थाने पहुचा और दिसकार दर्ज कर आई इसके बाद कॉंग्रेसी नेता राम लखान दंडोतिया भी मौके पर पहुच गए उनके साथ थाना प्रभारी योगेन सिंग जादौन भी मौएना करने पहुचे थे पुलिस ने ब्यापाली की रिपोर्ट पर दोनों अगजात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है